हाई गेस स्वागत आप सभी का टेक्निकल एड़ लांस में में हो इलियास दोस्तों वीवो ने हाली में इंडिया में अपने नए वीवो यूट्वेंटी स्मार्टपॉन को लोंच किया है वीवो यूटेन की तरह वीवो यूट्वेंटी को भी आकरसक कीमत के साथ मार्केट म वी है लेकिन इन में से कौनसा फोन आपके लिए सही तो आए जानते हैं सबसे पहले बात करते हैं इनकी डिस्प्ले की वीवो यूट्वेंटी में 6.5 इसका फूल HD प्लस डिस्प्ले है इसका रिजोल्यूशन 1080 वाइ 2340 पिक्सल है इसका स्क्रीन टो बोडी रेशियो 90.3 परसंटेज और पीक ब्राइटनेस 48 निट से जबकि Redmi Note 8 में 6.3 इसकी फूल HD प्लस स्क्रीन दी गई है जिसका रिजोल्यूशन 1080 वाइ 2340 पिक्सल है कंपनी ने इसी डिस्प्ले का इस्तेमाल Redmi K20 में किया है ये 90 परसंट स्क्रीन टो बोडी रेशियो और सारे 19 नॉस्पेक प्रोसेसर दिया गया है ये स्मार्टपॉन एंडूर पाइपर बेस्ड़ फंटाच OS 9 पर चलता है वही पर Redmi Note 8 में Qualcomm Snapdragon 665 प्रोसेसर दिया गया है ये आउट आप बोक्स एंडूर 9 पाइपर बेस्ड़ मुई 10 पर काम करता है अगर इनके केमेरा की बात करते तो वीवर यू Redmi Note 8 में 4 रियर केमेरे दिये है या 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी केमेरा 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल सूटर और 2 मेगापिक्सल के दो सेंसर दिये है इसमें 13 मेगापिक्सल का सेल्पी केमेरा भी दिया है अगर बेटरी की बात करे तो वीवर यू 20 में 5000 एमेज की की कीमत 10,990 रुपे है और इसके 6 GB RAM 64 GB storage वेरियन की कीमत 11,990 रुपे है जबकि Redmi Note 8 की कीमत 9,999 रुपे से सुरू होती है ये प्राइस 4 GB 64 GB model किये स्मार्ट फोन के 6 GB 128 GB वेरियन को करीब 12,990 रुपे में बेचा जा रहा है तो दोस्तो अब आप इन दोनों फोन्स में से अपने लिए best phone चूज कर सकते हैं तो दोस्तो आज के लिए इतना है अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और सेर धरूर किजिएगा अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए